इम्रान खान ने अंतरराष्टिय बेच जिती के बार आखिरकार मोधी के सामने हार मान ही ली अमेरिका में दुनिया के सामने गिड़गडा रहे पाकिस्तानी प्येम कश्मीर मुद्धे पर पूरी तरह से अलग थलग पड़ गए हैं और उन्होंने ये भी माल लिया है कि उनक जमुकश्मीर के मसले पर आक्रमक रवये का नाटक फेल होने के बाद पाकिस्तान को असलियत का पता चल गया है यही कारण है किमरान खान बैक फूट पर है यूएन में ही प्रेस कॉंफरेंस के दौरान कुछ ऐसा हुआ किमरान खान को शर्मिंद्गी का सामना करना पड़ा दरहसल यूएन में प्रेस कॉंफरेंस के दौरान पाकिस्तान के एक पतरकार ने सवाल किया कि भारत और अमेर का की दोस्ति और राष्ट्रपती ट्रम के रवये से आसा नहीं लग रहा कि वो कश्मीर पर पाकिस्तान की सुनेंगे तो ऐसे में आप आगे क्या करेंगे यह तो पाक पियम बोले ओ थैंक्स मैंने किसी के सामने भीक नहीं मांगी। मैंने डॉनाल्ड ट्रॉम से मुलाकाट की और उन्हें मुझूदा हालातों के बारे में बताया सिर्फ इतना ही हुआ है। पीछा छोड़ने का नाम नहीं ले रही। फिर चाहे वो सवुदी अरब से मिला फंड हो या फिर चीन से लगातार आ रहा निवेश हो। और आप इमरान खान के सामने भीग शब्द बार बार आ रहा है। इस बारे में आप भी अपनी राए रखिए साथ ही आपके अपने चैनल हेडलेंस इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए। झाल